Fighter week one BO collection, ten साल पीछे खिसका ऋतिक का करियर, जानिए क्या कहते हैं क्रिश तीन और fighter के आंकड़े। खास बातें। fighter गणतंत्र दिवस की पूर्व संध्या पर 25 जनवरी को रिलीज हुई और फिल्म ने 1 फरवरी को अपनी रिलीज का पहला हफ्ता पूरा कर लिया। Hrithik Roshan की ये फिल्म रिलीज के पहले आठ दिन में भी घरेलू box office पर 150 करोड़ रुपए नहीं कमा सकी है। क्या Hrithik Roshan की सोलो हीरो के तौर पर साख box office पर लगातार घट रही है? और क्या ऋतिक की पिछली ब्लॉकबस्टर फिल्म वॉर की कामयाबी फिल्म में टाइगर श्रॉफ की मौजूदगी की वजह से ही मुमकिन हो सकी? ये दो सवाल हिंदी फिल्म जगत की कारोबारी चर्चाओं में बीते दिन सबसे अहम रहे। वैसे तो एक फरवरी को सबकी निगाहें केंद्र सरकार के अंतरिम बजट पर ही लगी हुई थीं, लेकिन अपनी रिलीज के आठवें दिन फिल्म fighter कितना कारोबार करेगी और जितना करेगी, उससे फिल्म की घरेलू box office पर कमाई का आंकड़ा 150 करोड़ रुपए के पार जाएगा या नहीं, इस पर भी पूरे दिन लोगों का ध्यान लगा रहा है। करीब 250 करोड़ रुपए की लागत से बनी इस फिल्म का घरेलू box office पर अपेक्षित प्रदर्शन न कर पाने से फिल्म के निर्देशक सिद्धार्थ आनंद के साथ साथ फिल्म के हीरो Hrithik Roshan की साख पर भी बट्टा लगा है। 25 जनवरी को सिर्फ 22.50 करोड़ रुपए की ओपनिंग के साथ खुली Hrithik Roshan की फिल्म fighter ने रिलीज के दूसरे दिन जब 26 जनवरी को उनतालीस दशमलव पाँच शून्य करोड़ रुपए की कमाई की तो फिल्म बनाने वालों ने राहत की सांस ली और ये लगा था कि फिल्म पहले तीन दिन में ही 100 करोड़ रुपए कमाने में कामयाब रहेगी। लेकिन रिलीज के तीसरे दिन ही फिल्म ने तीस फीसदी का गोता लगाया और फिल्म का कलेक्शन पहले शनिवार को सत्ताईस दशमलव पाँच शून्य करोड़ रुपए ही हो सका। रविवार को फिल्म का कलेक्शन सिर्फ पाँच दशमलव चार पाँच फीसदी ही बढ़ पाया और सोमवार को तो फिल्म ने बहत्तर फीसदी का गोता लगाकर सबके होश उड़ा दिए। रिलीज के पहले सोमवार को Hrithik Roshan की फिल्म fighter का कलेक्शन बीते दिन के कलेक्शन के मुकाबले बहत्तर दशमलव चार एक फीसदी गिरकर सीधे आठ करोड़ रुपए पर आ गया और उसके बाद फिल्म का कलेक्शन गुरुवार तक लगातार गिरता ही गया। रिलीज के पहले हफ्ते आठ दिन में फिल्म fighter ने सिर्फ एक सौ छियालीस दशमलव दो पाँच करोड़ रुपए कमाए हैं। दो फरवरी को हालांकि कोई नई हिंदी फिल्म इस फिल्म के चक्कर में ही रिलीज नहीं हो रही है, लेकिन फिल्म fighter के कलेक्शन में इसके चलते कोई अप्रत्याशित उछाल की उम्मीद अब कम ही की जा रही है। रिलीज के पहले हफ्ते में सिर्फ एक सौ छियालीस दशमलव दो पाँच करोड़ रुपए ही कमाने के चलते अब आशंका ये भी जताई जा रही है कि फिल्म fighter अब शायद ही अपनी कुल लागत दो सौ पचास करोड़ रुपए के बराबर भी कलेक्शन घरेलू box office पर कर सके। ऋतिक की पिछली सुपरहिट फिल्म वॉर ने रिलीज के पहले हफ्ते में घरेलू box office पर दो सौ अड़तीस दशमलव।
तीन पाँच करोड़ रुपए का शानदार कलेक्शन किया था। लेकिन इसका क्रेडिट अब फिल्म में टाइगर श्रॉफ की मौजूदगी को दिया जा रहा है। इसके पहले ऋतिक की जिस फिल्म ने बॉक्स ऑफिस पर रिलीज के पहले हफ्ते में 150 करोड़ रुपए से ज़्यादा का कलेक्शन किया था, वह फिल्म थी क्रिश तीन। एक नवंबर 2013 को रिलीज हुई इस फिल्म ने पहले हफ्ते में घरेलू बॉक्स ऑफिस पर एक सौ छियासठ दशमलव पाँच दो करोड़ रुपए की कमाई की थी।